हेलो टू एवरीवन, कैसे हो आप सब? आई होप आप सब ठीक होंगे। तो चलो आज हम स्टार्ट करते हैं अपनी कक्षा ट्वेल्थ की हिस्ट्री का फोर्थ chapter. उससे पहले जिसने भी इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब करें, comment करें, लाइक करें और शेयर करें। और मेरी आने वाली वीडियोस की जानकारी के लिए नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करें। हमारे फोर्थ chapter का नाम है विचारक विश्वास और इमारतें। इसके मैं दो तीन video पहले मैं बना चुकी हूँ, जिसने भी वो वीडियोस नहीं देखी हैं चैनल पर जाकर आप उन सारे वीडियोस को देख सकते हैं जो chapter से रिलेटेड हैं। तो हम आज करते हैं अपना नेक्स्ट टॉपिक, और जो आज हमारा नेक्स्ट टॉपिक है वो है महात्मा बुद्ध की शिक्षाएँ। इससे पहले हमने महात्मा बुद्ध के जीवन परिचय पढ़ा था और उन्होंने कैसे कैसे महात्मा गौतम बुद्ध से वो महात्मा बुद्ध बन गए, ठीक है। तो आज हम पढ़ेंगे महात्मा बुद्ध की शिक्षाएँ, क्या शिक्षाएँ थी। यहाँ पे देखो, बुद्ध की शिक्षाओं को सुत्त पिटक में दी गई कहानियों के आधार पर पुनर्निर्मित किया गया है। किसमें है सारी शिक्षाएं? सुत्त पिटक से। मैंने आपको बताया था कि जो बुद्ध से बौद्ध ग्रंथ के रिलेटेड ग्रंथ है वो तीन तीन उसमें तीन टोकरियों में विभाजित हैं, सुत्त पिटक, विनय पिटक और अभिधम्म पिटक, ठीक है। तो जो बुद्ध की शिक्षाएं हैं वो किसमें है? सुत्त पिटक में। महात्मा देखो, पहले जान लेते हैं थोड़ा सा और महात्मा बुद्ध के बारे में कि महात्मा बुद्ध का जन्म पाँच सौ तिरसठ ईस्वी में हुआ था और उनकी मृत्यु चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में मानी जाती है। तो महात्मा बुद्ध के पिता का नाम शुद्धोदन था, उनकी माता का नाम महामाया था। गौतम बुद्ध के जन्म के बाद ही उनकी माता का देहांत हो गया और उसके बाद उनकी मौसी जो थी प्रजापति, महाप्रजापति ने उनका लालन पोषण किया। तो जो गौतम बुद्ध का अपनी जो उनकी मौसी थी जिन्होंने उनका लालन पोषण किया था, उनके प्रति बहुत ही ज़्यादा लगाव था। वो अपने उसको सगी माँ की तरह ही उनको प्रेम करते थे, इसलिए इसलिए उन्होंने अपने नाम के आगे अपनी मौसी का नाम लगाया है, ठीक है। और वो सिद्धार्थ से गौतम बन गए, गौतम बुद्ध, ठीक है। गौतम बुद्ध एक क्षत्रिय कबीले के शाक्य वंश से थे। सांसारिक सुख को त्याग कर पैंतीस वर्ष की आयु में गौतम बुद्ध को ज्ञान प्राप्त हुआ और ज्ञान प्राप्ति के बाद से ही गौतम बुद्ध से महात्मा बुद्ध कहलाए। इतना क्लियर आप सबको? तो ठीक है। महात्मा बुद्ध ने 29 वर्ष की आयु में घर छोड़ा था और नदी के किनारे बोध गया नामक स्थान पर इन्हें ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। ग्रंथों में ऐसा कहा जाता है कि सुजाता द्वारा बनाई गई खीर को खाकर महात्मा बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। जब इन्होंने घर को त्याग दिया था तो उस समय इनका घर छोड़ा जाना, जो उस घर छोड़ा था तो इनकी आयु कितनी थी? उनतीस वर्ष। और जब उन्होंने घर छोड़ा था तो इनका जो घोड़ा था उसका नाम था कटक और एक सारथी था उनका नाम था छंदक, ठीक है। तो सारथी का मतलब होता है जो घोड़े और रथ को चलाने वाला होता है। अब जान लेते हैं महात्मा बुद्ध द्वारा जुड़ी हुई कुछ घटनाएं जो किस नाम से जानी जाती है। पहले है महा महाभिनिष्क्रमण, इसको क्या बोलते हैं? घर त्यागने की घटना। फिर संभूति ज्ञान, जिस समय महात्मा बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। धर्म चक्र परिवर्तन, जब महात्मा बुद्ध ने सबसे पहले उपदेश दिया था और महापरिनिर्वाण महात्मा बुद्ध की मृत्यु को कहा जाता है। तो यहाँ पर देखो महात्मा बुद्ध की शिक्षाएँ क्या क्या थी। मोक्ष की प्राप्ति के लिए महात्मा बुद्ध ने मध्यम मार्ग को अपनाने की बात कही थी। ठीक है, क्या था? उन्होंने लोगों को कहा था कि अगर तुम्हें मोक्ष प्राप्त करना है तो तुम्हें मध्यम मार्ग को अपनाना होगा। उनके चार मूल सिद्धांत थे। तो ठीक है, मोक्ष की प्राप्ति के लिए महात्मा बुद्ध ने मध्यम मार्ग को अपनाने की बात कही थी। उनका मानना था कि व्यक्ति को ज़्यादा विलासी जीवन नहीं जीना चाहिए और ना ही ज़्यादा कठोर नियमों का पालन करना चाहिए, बीच का रास्ता अपनाना चाहिए। और इसी मोक्ष की प्राप्ति के लिए उन्होंने आठ रास्ते बताए हैं और इन्हीं आठ रास्तों पर चलकर व्यक्ति मोक्ष को प्राप्त कर सकता है। और इन आठ मार्गों को ही अष्टांगिक मार्ग कहा गया है, जिसमें कि सम्यक कर्मांक, सम्यक आजीविका, सम्यक दृष्टि, सम्यक वाक, सम्यक व्यायाम और सम्यक धारणा, सम्यक ध्यान व सम्यक समाधि है। ठीक है, यहाँ पर देख लीजिए, ये मैंने नोट किए हुए हैं आपके आठों। ये देखो, सम्यक क्या अर्थ होता है? अच्छा। ठीक है, सम्यक क्या अर्थ होता है? अच्छा। अब एक एक करके इनका अर्थ जान लेते हैं हम। देखो, सम्यक कर्मांक यानी अच्छे कर्म, सम्यक आजीविका यानी अच्छे कार्य को करके अपना जीवन यापन करना, सम्यक दृष्टि अच्छी नज़र रखना, सम्यक वॉक अच्छा बोलना, सम्यक व्यायाम हमें नियमित व अच्छे तरीके से व्यायाम करना, सम्यक धारणा व्यक्ति को हमेशा अच्छी धारणा रखनी चाहिए, सकारात्मक सोच रखनी चाहिए जीवन के प्रति, सम्यक ध्यान हमेशा व्यक्ति को परमात्मा का ध्यान करना चाहिए, सम्यक समाधि व्यक्ति को हमेशा ध्यान लगाना चाहिए और अच्छे तरीके से जीवन का त्याग करना चाहिए। तो ये जो थी आठ चीज़ें थी, ये क्या कहलाई थे? अष्टांगिक मार्ग। जो तो महात्मा बुद्ध की शिक्षाएँ थी वो न तो घोर तपस्या पर आधारित और न ही भोग विलास पर। उनके चार मूलभूत सिद्धांत थे। उन्होंने कहा कि संसार दुखों का घर है और इन दुखों का कारण ही मनुष्य की इच्छाएँ हैं। ठीक है, उदाहरण के तौर पर यहाँ पर देख लेते हैं कि एक मरे हुए बच्चे का बच्चे की का प्रयास किया। उदाहरण के लिए जब एक मरे हुए बच्चे की माँ शोक मगन माँ बुद्ध के पास गई तो उन्होंने बच्चे को जीवित करने के बजाय उस महिला को मृत्यु के अवश्यंभावी होने की बात समझाई। यह स्टोरी शायद आप सबको पता होगी कि जब एक औरत अपने बच-, छोटे से बच्चे को, मरे हुए बच्चे को महात्मा बुद्ध के पास लेकर आई तो महात्मा बुद्ध ने कहा कि मैं इसको जीवन दान दे सकता हूँ, लेकिन एक शर्त है, तुम थोड़े से मुट्ठी भर चावल उस घर से लेकर आना जिस घर में आज तक किसी की मृत्यु नहीं हुई है। तो ये पॉसिबल नहीं था। तो इस ये, ये कोई ये कहानी है, शायद आप सबने ही सुनी होगी ये कहानी है। तो इस बात से महात्मा बुद्ध क्या समझाना चाहते थे कि मृत्यु के मृत्यु तो अवश्यम भावी ही है। ठीक है, क्या है मृत्यु?
अवश्यम भावी है। तो महात्मा बुद्ध कहते हैं, अगर मनुष्य अपनी इच्छाओं का त्याग कर देता है, अपनी इच्छाओं पर काबू पा लेता है तो अब दुखों का कारण अपने ही आप ही खत्म हो जाएगा। जो दूसरी बात उन्होंने कही थी कि इच्छाओं का दमन हम अपने अष्टांगिक मार्ग को अपनाकर कर सकते हैं। महात्मा बुद्ध अहिंसा के बहुत ही बड़े पुजारी थे। उन्होंने अपने धर्म में कहा कि अहिंसा से बड़ा कोई भी धर्म नहीं है। दूसरी बात उन्होंने कही कि किसी भी व्यक्ति को जाति पाति छुआछूत में विश्वास नहीं करना चाहिए और बौद्ध धर्म में कर्म और पुनर्जन्म में भी विश्वास किया जाता था। बौद्ध धर्म वाले व्यक्ति के अनुसार मानते थे कि जिस तरीके से कर्म व्यक्ति करेगा उसी जन्म में उसका फल भोगना पड़ेगा। तो ईश्वर के अस्तित्व के बारे में उन्होंने किसी भी भगवान को नहीं माना था। उनका कहना था कि कोई भी ईश्वर नहीं है, केवल मनुष्य के कर्म ही उनका जीवन निर्धारित करते हैं। अतः बौद्ध धर्म की सारी शिक्षाएँ ब्राह्मणों की विचारधाराओं से अलग है। इसलिए उन्होंने केवल वेदों की ओर बढ़ने से ईश्वर का ज्ञान प्राप्त नहीं होगा। इसके लिए उन्होंने अहिंसा, छुआछात से दूर रहकर तथा सत्य के मार्ग पर रहकर ही प्राप्त होगा। बौद्ध धर्म की एक और सबसे बड़ी विशेषता यह थी कि उन्होंने मोक्ष प्राप्ति पर बल दिया। महात्मा बुद्ध ने कहा कि मनुष्य को जन्म व मृत्यु के चक्कर से मुक्ति पानी चाहिए, मोक्ष प्राप्त करना चाहिए। बौद्ध धर्म में यज्ञ व बलि पर भी अविश्वास दिखाया है। इस तरह से हम देखते हैं कि अहिंसा, सत्य, कर्म आदि पर बल दिया जाता था। महात्मा बुद्ध ने कहा था कि जो बौद्ध दर्शन के अनुसार देखो कि ये संसार अनित्य है, लगातार बदल रहा है, यहाँ पर कोई भी नित्य नहीं है, यहाँ कोई भी चीज़ स्थायी नहीं है। इस क्षण भुंगुर दुनिया में, क्षण भुंगुर यानी कभी भी खत्म होने वाली दुनिया में जीवन का अंतर्निहित है। घोर तपस्या और विषयाशक्ति के बीच मध्य मार्ग, उन्होंने महात्मा बुद्ध ने कहा था कि मध्यम मार्ग अपनाकर ही घोर तपस्या करके ही मनुष्य अपने दुखों का, दुखों से मुक्ति पा सकता है। ठीक है, तो बौद्ध धर्म की प्रारंभिक परंपराओं में भगवान का होना या ना होना अप्रासंगिक है। अब यहाँ पर हम देख लेते हैं नेक्स्ट टॉपिक, बुद्ध के अनुयायी। धीरे धीरे बुद्ध के शिष्यों का दल तैयार हो गया, यानी कि उनकी संख्या बढ़ने लग गई, इसलिए उन्होंने संघ की स्थापना की। संघ कहाँ होते हैं? जहाँ स्त्री और पुरुष मिलकर रहते हैं वो होते हैं बौद्ध धर्म के अनुयायी जहाँ रहते थे उनको संघ संघ बोलते थे। ऐसे भिक्षुओं की एक संस्था जो धर्म के शिक्षक बन गए, वो क्या कहलाई? संघ। ठीक है, उनके पास एक जीवन यापन के लिए आवश्यक चीज़ों के अलावा कुछ नहीं होता था, जैसे कि दिन में एक बार उपासकों को, उनके देखो कुछ नियम भी होते थे संघ में रहने के लिए, जैसे कि दिन में एक बार उपासकों से भोजन प्राप्त करने के लिए कटोरा रखते थे, क्योंकि वे दिन दान पर निर्भर थे, इसलिए उन्हें भिक्षु भी कहा जाता था। जो भिक्षा मांग कर खाते थे उनको भिक्षु भी कहा जाता था और दिन में वे एक बार ही भिक्षा मांग कर खा सकते थे। शुरू शुरू में सिर्फ पुरुष संघ में सम्मिलित हो सकते थे। कौन हो सकता था? सिर्फ पुरुष संघ में शामिल हो सकते थे। बाद में क्या हुआ? बाद में धीरे धीरे महिलाएं भी संघ में प्रवेश प्राप्त करने लगी। उन्होंने निर्वाण प्राप्त कर लिया था तथा संघ में प्रवेश करने लग गई थी। ठीक है, अब यहाँ पर देखो महिलाओं के संघ में आने की सबसे पहले किसको वो थी? उनकी जो मौसी थी, महा, महात्मा बुद्ध की उपमाता महाप्रजापति गौतमी ही संघ में शामिल होने वाली पहली भिक्षुणी थी। ठीक है, अब कई स्त्रियाँ जो संघ में आई वे धर्म के उपदेशिकाएँ बन गई। आगे चल के वे थेरी बनी, जिसका मतलब है ऐसी महिला जिनको निर्वाण प्राप्त कर लिया हो, वो क्या क्या थी? थेरी। तो महात्मा बुद्ध ने बौद्ध धर्म के प्रचार संगठित रूप से करने के लिए उद्देश्य से बौद्ध धर्म की स्थापना की। अब देखो, संघ बौद्ध मत की धार्मिक व्यवस्था थी। इसने बौद्ध को लोकप्रिय बनाने में सराहनीय योगदान दिया। बुद्ध दो प्रकार, बुद्ध के जो थे दो प्रकार के शिष्य थे, भिक्षु और उपासक। ठीक है, सामान्य जन और गृहस्थ लोग। उन्होंने भिक्षुओं को संघ में रूप, संघ के रूप में संगठित कर दिया था। इस प्रकार बौद्ध धर्म के तीन प्रमुख अंग थे, बुद्ध, संघ और धम्म। ठीक है, बुद्ध, संघ और धम्म। जल्दी ही बौद्ध भिक्षु, बौद्ध संघ भिक्षु भिक्षुणियों की जीवन प्रणाली का नियामक तथा बौद्ध धर्म का सर्वश्रेष्ठ प्रचारक बन गया। स्त्री पुरुष बौद्ध धर्म का गहन अध्ययन करने तथा बौद्ध धर्म का प्रचार करने के लिए संघ में जाते थे और बौद्ध भिक्षु भिक्षुणियाँ वर्षा काल को छोड़कर पराये वर्ष भर में एक स्थान से दूसरे स्थान पर भ्रमण करते हुए उपदेश देते थे। यानी जब बारिश का समय होता था उस साल वो कहीं नहीं जाते थे, वो संघ में ही रहते थे। बाकी साल भर वो एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाकर उपदेश देते थे। वर्षा काल के चार महीनों में वे एक स्थान में ही निवास करके अध्ययन अध्यापन का कार्य करते थे। ठीक है, अब संघ की सदस्यता कैसी थी? महात्मा बुद्ध ने संघ का संगठन गणतंत्रात्मक प्रणाली के आधार पर किया था। यानी पंद्रह वर्ष से अधिक वायु आयु वाले सभी नागरिकों को संघ की सदस्यता खुली थी। जो पंद्रह साल से ज़्यादा के थे वो सब नागरिक संघ में शामिल हो सकते थे, चाहे वे किसी भी जाति के हो। संघ का सदस्य बनने के लिए माता पिता तथा अभिभावकों की अनुमति भी लेना आवश्यक था। अपराधी, कुष्ठ रोगी तथा संक्रामक रोग से पीड़ित लोगों को संघ की सदस्यता नहीं दी जाती थी। पहले पहले गौतम बुद्ध महिलाओं को संघ का सदस्य बनने के पक्ष में नहीं थे, किंतु बाद में महिलाएँ, महिलाओं को संघ का सदस्य बनाने के पक्ष में नहीं थे, किंतु अपने प्रिय जो शिष्य थे उनके आनंद आनंद ने उनको बार बार निवेदन किया और उनके निवेदन करने पर महिलाओं को संघ में अनुमति दी गई। बुद्ध की उपमाता जो थी प्रजापति, महाप्रजापति गौतमी, इनकी पहली महिला संघ में प्रवेश करने वाली पहली भिक्खुनी बनी। संघ में प्रवेश करने वाली स्त्रियाँ धर्म की उपदेशिकाएँ बन गई। आगे चलकर वे थेरी कहलाई। थेरी का अभिप्राय क्या है? ऐसी महिलाएँ जिन्होंने निर्वाण प्राप्त कर लिया था। ठीक है, ऐसी है वो महिलाएँ थी। अब भिक्षुनियाँ जो भिक्षुणियों को संघ में इन विशेष नियमों का पालन करना पड़ता था, उसका उल्लेख कहाँ पर मिलता है हमें? विनय विनय पाटिका में।
विनय पट्टिका से, विनय पट्टिक से मिलता है। इन नियमों का निर्माण उनके जीवन को नियंत्रित करते तथा भोग विलास एवं आरामदायक जीवन से दूर करने के लिए किया गया था। संघ में जो भिक्षु थे, सादा सादा जीवन ही व्यतीत करते थे। उनके पास जीवन व्यापन के लिए अति आवश्यक वस्तु के अलावा और कुछ भी नहीं होता था। उदाहरण के लिए वो जो उपासकों से दिन में एक बार ही भोजन दान लेने के लिए अपने पास एक कटोरा रखते थे। ठीक है, ये हो गए हमारे जो नियम थे संघ के सदस्यता के वो। अब जो महात्मा बुद्ध के जो अनुयायी थे वो अनेक वर्गों से संबंधित थे। इनमें देखो राजा, धनवान, गहपति, सामान्य वर्ग, कर्मकार, दास, शिल्पी सभी शामिल थे। एक बार संघ में आ जाने पर सभी को समान समझा जाता था, क्योंकि भिक्षु भिक्षुनी बनने पर उनकी पुरानी पहचान समाप्त हो जाती थी। अब भिक्षुनियों की जो संघ में कुछ विशेष नियमों का पालन करना पड़ता था, जैसे अपने कर्तव्यों को भली भांति समझना, पंद्रह दिनों में केवल एक बार गृहस्थ के यहाँ से भिक्षा लाना, वर्षा काल में उन स्थानों पर जहाँ भिक्षु न हो निवास करना, भिक्षुओं से हिल मिलकर उन्हें विपथगामी न बनाना तथा क्रोध, आवेश, अपशब्द जैसे पाप कर्मों से दूर रहना, ये उनके नियम थे। अब यहाँ पर देख लेते हैं हम इस पैराग्राफ में कि बुद्ध बौद्ध धर्म के शीघ्र प्रसार के कारण क्या थे, इतनी तेज़ी से बौद्ध धर्म कैसे फैल गया। देखो, महात्मा बुद्ध के जीवन काल और उनकी मृत्यु के बाद भी बौद्ध धर्म का तीव्र गति से विकास हुआ। इसके निम्नलिखित कारण थे। ठीक है, पहला कारण यह था कि महात्मा बुद्ध नम्रता, त्याग, सत्य तथा परोपकार की सा, साकार मूर्ति थे। उनके चुंबकीय जो व्यक्तित्व था वह एक चुंबक की तरह जो व्यक्तित्व था, राजा एवं रंग सभी को समान रूप से प्रभावित किया। तो इसके परिणाम स्वरूप उनके अनुयायियों की संख्या निरंतर बढ़ती चली गई। दूसरा पॉइंट है, महात्मा बुद्ध का जन्म उस समय हुआ जब सामान्य धार्मिक आडंबरों, व्यर्थ के रीति रिवाज, खर्चीले यज्ञ, ब्राह्मण के अनुचित प्रभुत्व के उब चुके थे। जन सामान्य को अब एक सरल एवं व्यवहारिक धर्म की आवश्यकता थी, अतः वे बराबर से बौद्ध धर्म की ओर आकर्षित होने लग गए। नंबर थ्री, बौद्ध धर्म की शिक्षाएँ अत्यधिक सरल थी। अष्टमार्ग का अनुसरण करके उनके दस शीलों पर आचरण करके कोई भी व्यक्ति निर्वाण प्राप्त कर सकता था। अतः अधिक संख्या में लोग इसे स्वीकार करने लग गए। नेक्स्ट है, बौद्ध धर्म की शिक्षाएँ अत्यधिक सरल थी। ठीक है, अब महात्मा बुद्ध देखो ने अपने उपदेशों को प्रचार जन सामान्य की भाषा में पाली में किया था, जो जनसाधारण की भाषा थी। बौद्ध धर्म में स्वयं को सभी देशों की आवश्यकता एवं समय की मांग के अनुसार ढाल लेने की क्षमता थी। बौद्ध धर्म के प्रसार में बौद्ध संघ ने महत्वपूर्ण योगदान दिया था और इसमें भिक्षुओं और भिक्षुणियों को सम्मिलित रूप से इस धर्म में शामिल होने का वो था, ठीक है, शामिल किया जाता था। बौद्ध धर्म में जाति पाति के लिए कोई स्थान नहीं था। इसके द्वार ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र आदि के लिए सभी के लिए समान रूप से खुले हुए थे।
ठीक है, बौद्ध धर्म की को आरंभ में किसी शक्तिशाली प्रतिद्वंदी धर्म का सामना नहीं करना पड़ा, क्योंकि उस समय ऐसा कोई धर्म नहीं था। बौद्ध धर्म के प्रसार में राजकीय संरक्षण ने भी उल्लेखनीय योगदान दिया। अशोक, कनिष्क, मिलिंद तथा हर्ष जैसे राजाओं के संरक्षण से बौद्ध धर्म का अत्यधिक विकास हुआ। ठीक है तो बौद्ध धर्म क्या हुआ? विश्व का एक प्रमुख धर्म बन गया, भारत का ही नहीं, चीन, जापान, मंगोलिया, भूटान, तिब्बत, बर्मा आदि में बौद्ध धर्म का प्रसार बड़ी तेज़ी से हुआ। तो बच्चों, आज के लिए इतना ही। टॉपिक आपके लिए बौद्ध धर्म की शिक्षाएँ कैसी थी, क्या था, संघ के नियम क्या थे। नेक्स्ट पार्ट हम अगले वीडियो में करेंगे। इतने से पार्ट्स को आप बहुत से अच्छे से करना और अच्छे से समझना। जो चीज़ समझने आए प्लीज़ कमेंट करके बताया करो और वीडियो को लास्ट तक देखा करो, शेयर किया करो, चैनल को सब्सक्राइब करो जिन्होंने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, और comment करके मुझे बताओ कि आपको वीडियो कैसे लगी। तो मिलते हैं तब तक अगले वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखें।